ये बच्चे देखने में आपको 100, 150 जो भी यहाँ दिखाई दे रहे हैं 200, लेकिन इस तरह के बच्चे देश के अलग-अलग इलाकों में मैं जाता रहता हूँ तो मुझे बहुत अच्छी खासी संख्या में बच्चे मिलते हैं। आप यहाँ पर
जय हिंद भाई साहब।
जय हिंद, जय हिंद।
हम भूतपूर्व सैनिक हैं। हम एक साल से संघर्षशील है इन चीज़ों के लिए। हम लोगों ने सुप्रीम कोर्ट में भी इस मुद्दे को उठाया। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि इसको हाई कोर्ट में लेके जाइए। हाई कोर्ट ने स्टे लगा दिया। आज आप स्थिति देख रहे हो, इन बंदे के यहाँ या तो वर्दी दो या अर्थी दो, इनको लिखना पड़ रहा है। मेरी मोदी जी से आह्वान है, MP MLA की सैलरी पचहत्तर साल में साठ बार बढ़ चुकी है। हम विदेश में कहीं पाँच हज़ार करोड़, कहीं छः हज़ार करोड़ अनाज भेज रहे हैं और हमारे पास देश में जो जायज़ मांगे हैं इनकी कि इनने आर्मी का इनरोलमेंट प्रोसीजर जो भी क्राइटेरिया होता है वो पास कर लिया था, उसके बाद भी इनको ज्वाइनिंग नहीं मिली। राजनाथ सिंह जी ने आश्वासन दिया था आगरा में कि इनकी भर्ती होगी, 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 और जो कि कुछ नहीं हुआ।
देखिए, बहुत इसमें भी बड़ी विसंगतियाँ हैं। जब मैंने आपको बताया कि एयरफोर्स में जो बच्चे सेलेक्ट हुए थे उनकी तो मेरिट लिस्ट तक आ गई थी। देखिए ये बच्चे कुछ यहाँ वर्दी दो या अर्थी दो आंदोलन कर रहे हैं, धरना कर रहे हैं। अच्छा ये बताइए, आप ये जो वर्दी दे या अर्थी दे, इस, इस कदर तक बात लिखने की आपको लग रहा है कुछ उम्मीद दिखाई दे रही है? क्योंकि मैं तो कह ही रहा हूँ कि जब अग्निवीर योजना आई तो देश में सरकार ने और सेना अध्यक्षों ने ये कह दिया कि अब पुरानी भर्तियों को कोई मतलब नहीं।
सर इसका प्रभाव पड़ेगा क्योंकि सरकार जो बैठी है वर्तमान में वो सरकार कुछ भी बोलती है, कुछ भी करती है, लेकिन हम लोगों जो है किसी सरकार से भीख नहीं मांग रहे हैं। हम लोगों ने मेहनत किया है। 2021 में हम लोग दौड़ पास किए, मेडिकल पास किए और परीक्षा के लिए हम लोग इंतज़ार किए। इंतज़ार करते करते ये सरकार ने अग्निवीर ला दिया। ठीक है, अग्निवीर ला दिया, उससे हमें कोई मतलब नहीं है, लेकिन जो अग्निवीर से हम लोग जो अपने पहले क्वालिफाई कर चुके हैं वो सरकार क्यों नहीं पूरा कर रही है? हमारी लड़ाई ये है कि हमारा आर्मी का पेपर कराया जाए, उसमें जो सेलेक्ट होंगे आप उनको लीजिए, जिनका पेपर नहीं पास होंगे वो बाहर हो जाएंगे। तो इस सरकार को इस चीज़ से
तो ये आंदोलन आज से करने की कोई खास वजह?
कोई खास वजह नहीं। हम सर शुरू से ही ये आंदोलन कर रहे हैं, लेकिन जंतर मंतर पे हम लोग को आने का मौका नहीं मिल पा रहा था और एक दो बार आए भी थे तो मतलब वहीं से पुलिस पकड़ कर हम लोग को जेल में डाल दी। वहाँ से फिर छूटे, फिर घर गए, तो फिर रविंद्र साथ के साथ सर के साथ फिर यहाँ तक आए और फिर अपने आवाज़ों को बुलंद कर रहे हैं और इस सरकार को जगा रहे हैं कि सरकार जागो और अपने हिंदुस्तान के युवाओं की तरफ एक बार देखो कि हम किस परिस्थिति में जी रहे हैं।
हमें ऐसी परिस्थिति में सरकार ला दिया है कि हमें मजबूर होकर लिखना पड़ रहा है। जहाँ जो लिखा जाता है कि वर्दी दो या अर्थी दो का मतलब हटाकर वर्दी दे या अर्थी दे, यानी मर्यादा को भूलना पड़ रहा है। ऐसी परिस्थिति क्यों आनी पड़ रही है, सरकार को समझना चाहिए। और हमारी जो पुनः जो हमारी भर्ती प्रक्रिया है उसको आप लागू करें या ना करें, लेकिन जो हमारा आर्मी का पेपर है उसको आप कराइए।
आप कहाँ से आए?
हम बिहार से हैं, बक्सर जिला से।